दिब्यस नर्शरी में आप सभी दोस्तों का हारदी का भिनंदन है आज हम जिस पौधे की चर्चा करने जा रहे है इस पौधे का नाम सिरिस का पेर है तो सिरिस में अभी फूल का मौसम आया हुआ है यह जो महिना चल रहा है अपरील का महिना है अपरील का महिने में फूल आत आपको ज्यादातर सरक के किनारे खेत के मेढों पे असानी से मिल जाएंगे भारत वर्स क्या है आयुरुवेदिक पौधे से भड़ा हुआ है यहां पर धेरो सारे आयुरुवेदिक पौधे लेकिन जनकारी का भाव में हम लोग इसका इस्तमाल नहीं कर पाते हैं तो हमारे प वदा चम रोग में काफी लावकारी है घाव फोड़े फुन्सी को ठीक करने में भी काफी मदद मिलता है और वेदिक गरंथों में सिर्ष के बारे में बहुत सारी अच्छे-च्छी बाते बताई गई है शीरिष जो होते हैं तीन परकार के होते हैं लाल सिरीष काळा से आप देख रहे हैं सफेज सीडीस है जो दिखे काफी खुबसूरत फूल भी दिखने में लगते हैं और भी अगर इसके विश्तार से बात करें तो सफेज शीरिस की जो छाल होता है उसका परयोक करके जोरो के दर्द में काफी लाव ले सकते हैं और यह खूण का वहना को र रखते हैं तो आज हम जिस प्रोधे की चल्चा कर रहे थे यह सीरिस हमने सुचा की चलिए आपको कुछ इसके बारे में विशेस जनकारी भी बताते चले आपने अपना किम्ती समय दिया इसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद